दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel medical hub पे। आपको मेडिकल से रिलेटेड सारे फॉर्म की जानकारी मिलेगी, चाहे वो नर्सिंग का हो, चाहे Paramedical का हो, चाहे फार्मेसी का हो। तो आज हम बात करेंगे AIIMS bsc nursing paramedical के एप्लीकेशन form के बारे में, कैसे आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है। मैं आपको बताऊंगा, पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा कैसे करना है, क्या क्या चीज़ आपको लगेंगी, क्या डॉक्यूमेंट अभी लगाना है, क्या बाद में लगाना है। मैं आपको सारी इस video में सारी चीज़ें बताऊंगा। आप video को लास्ट तक देखना, कैसे apply करना है। AIIMS ने ये दोबारा ये मौका दिया है उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने पहले form apply नहीं करा था। दोबारा क्यों दिया है? क्योंकि कई सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने जिनके मार्क्स वगैरह नीट में कम आए और वो अब पछता रहे हैं कि इन्होंने पहले form क्यों नहीं भरा AIIMS का। तो इन्होंने AIIMS इन बच्चों को देखते हुए इन्होंने दोबारा form को स्टार्ट करा है। उन कैंडिडेट के लिए फिर से एक मौका दिया है कि तो आप apply कर सकते हो इस बीच में और अपनी आ, क्या कहते हैं अपना ईयर लॉस होने से बचा सकते हो। अभी हम ऑफिशियल वेबसाइट पे AIIMS की आपको सिंपली क्या करना है, जो नए स्टूडेंट हैं उनको बेसिक रजिस्टर के लिए यहाँ पे आना है। आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ लिखा है basic registration and code of generation. Simply आपको पहले इस पर क्लिक करना है, proceed to basic registration form and UG courses. और उन जिस उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने पहले form भर दिया है और उन्हें सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम सेंटर दोबारा से चॉइस करना है। देखो AIIMS ने बोला है कि दोबारा से करना है तो आप कर लो, आपको बेनिफिट है, दोबारा कर लो, आपको अपने सेफ जोन में रहना है, ठीक है। उन स्टूडेंट यहाँ पे करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन आईडी डालेंगे और उसी कोड डालेंगे और कैप्चा भर के आप प्रोसीड करेंगे तो आपको एक उसमें एक ब्लिंक से दिखाई देगा एग्जामिनेशन सेंटर वाला। आप उस पर क्लिक करने के बाद दोबारा से अपने चार सेंटर को बोला जाएगा आपको चॉइस करने का, दोबारा से वही सिलेक्ट कर लेना, आपको चेंज करना है चेंज भी कर सकते हो आप। सिंपली अब इस पर क्लिक कर लें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा नज़र आएगा, फिर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, click here for new basic registration. जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे फिर आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। इसके अंदर देखो यहाँ पे लिखा प्रोसीड, प्रोसीड में ऊपर भी आपको देखो तीन चीज़ दे रखी है, बेसिक रजिस्ट्रेशन, अपलोड इमेज और फिर आपका प्रिंट करना है। तो आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन में तीन स्टेप है। बेसिक डिटेल देनी है आपको, अपना नेम क्या कहते हैं कैटेगरी वगैरह देनी है आपको, एड्रेस दे बताना है और अपना आईडी प्रूफ बतानी है, फिर अपलोड इमेजेस करने हैं और फिर आपको उसका प्रिंट लेना है फाइनल का, ठीक है। आपको बेसिक में आपको तीन चीज़ें करनी है। आप सिंपली आप प्रोसीड पे बटन दबाना, फिर आपको नेक्स्ट पे बता दूँगा। फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जैसे basic basic nursing, basic nursing और फिर Paramedical का कोर्स और पोस्ट bsc nursing का तो हो चुका है एग्जाम AIIMS का, सिर्फ और सिर्फ bsc nursing और Paramedical का बाकी है। इन दोनों के कोर्सेज़ के लिए एक ही AIIMS ने बोला है, एक ही आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है दोनों कोर्सेज़ के लिए। अगर आप दोनों कोर्सेज़ का apply करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है, दो आपको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी इच्छा है कर लो, कर सकते हो अपना डिफरेंट ईमेल आईडी डिफरेंट नंबर दे करके, लेकिन AIIMS ने बोला है कि अगर आप दोनों कोर्सेज apply करते हो आप बेसिक रजिस्ट्रेशन से आप form फिल कर सकते हो। सिंपली आपको प्रोसीड पे दबाना, प्रोसीड दबाने के बाद फिर आपको ऐसा इंटरफेस आएगा तो उसमें आपको बताना है, उसमें आपको बताना है कि आपकी नेशनलिटी क्या है, अपना फुल नेम बताना है, अपना फिर दोबारा से दोबारा से फुल नेम लिखना है, आपको गार्जियन का नेम बताना है, फिर आपको मदर का नेम बताना है, फिर उसके बाद फिर उसके बाद आएगा डेट ऑफ बर्थ बताना है, फिर कंफर्म डेट ऑफ बर्थ बतानी है आपको, फिर अपना जेंडर बताना है, फिर आपका स्टेट ऑफ डोमिसाइल, देखो जहाँ का आपका स्टेट ऑफ डोमिसाइल बना हुआ है, सर्टिफिकेट है आपके पास, अब वहीं का अपना चूज़ करना। जैसे अपने इलेवन ट्वेल्थ भी अगर दिल्ली से गए तो दिल्ली चूज़ डालना और आपका आपका डोमिसाइल बना हुआ होना चाहिए। फिर आपके पास पूछा जाएगा कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, S C, S T, O B C, general या ई डब्ल्यू एस। देखो ओ बी सी के बेनिफिट तभी मिलेगा जब आप एन सी एल का बना हुआ आपका, यानी कि नॉन क्रीमी लेयर का, वो भी ऑल इंडिया लेवल का होना चाहिए, स्टेट लेवल का मान्य नहीं होगा। आपका ऑल इंडिया लेवल का बना होना चाहिए आपका, या फिर किसी पर्टिकुलर स्टेट का बना है वो एप्लीकेबल नहीं माना जाएगा। आपका एन सी एल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर में आना चाहिए और नेशनल लेवल का बना होना चाहिए, ऑल इंडिया लेवल का, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा पी डब्ल्यू डी के बारे में, फिर आपसे पूछा जाएगा कि आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में आपको कुछ भी हो सकता है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड भी यूज़ हो सकता है। आपको उसका नंबर बताना है, ठीक है। फिर लिखा है प्लेस ऑफ इशू, ठीक है, कहाँ पे इशू हुआ ये भी ऑप्शनल है आपके पास एक तरीके से। प्लेस ऑफ इशू में आपको चाहे कहीं भी, भी आ सकता है, दिल्ली डाल देना, आप आधार कार्ड दिल्ली बनवाए तो दिल्ली में डलवा देना, ठीक है। और फिर इशू डेट लिखा हुआ है और वैलिड टिल, ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हो, ठीक है। फिर आपसे ईमेल आईडी पूछी गई है, कंफर्म ईमेल आईडी डालना है। देखो ईमेल आईडी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ईमेल आईडी बहुत ध्यान से डालना, क्योंकि अगर कोई भी मिस्टेक वगैरह होएगी तो एम्स आपको उसी मेल आईडी पर ही इन्फॉर्म करेगा। जैसे आपको इमेज वगैरह अपलोड करते हो या फिर कुछ ब्लर आता है तो एम्स उसी ईमेल आईडी पे आपको मैसेज करेगा, मेल करेगा कि आप दोबारा से वो अपलोड करिए, ठीक है। मोबाइल नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से भरना, ये दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आपसे अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी पूछेगा, ठीक है, अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी डाल देना। फिर आपका एड्रेस बताना है, अपना पिन कोड वगैरह भी डालना है, ठीक है। ये चीज़ें अभी आप भर लेना, ठीक है। अगर आपका करंट एड्रेस या परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है, दोनों सिमिलर भर जाएगा। फिर अपना एड्रेस की लाइन वन टू थ्री अपना ये सिंपली अपना आधार कार्ड पे देख करके पीछे लिखा होता है कि अब जैसे भी अपना एड्रेस फिल कर देना, ठीक है। ये आप सिंपली आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे फिल करते हो, आप कैसे है ना। तो सिंपली आधार कार्ड पे पीछे लिखा होता है एड्रेस वगैरह, या फिर आपको पता है तो मैं तो सजेशन दूंगा कि जो आधार कार्ड के जो पीछे एड्रेस लिखा हुआ है आप वही फिल करिएगा। फिर आप जैसे ही नीचे आएगी तो नीचे आने के बाद फिर आपको डिक्लेरेशन में टिक करना है। डिक्लेरेशन टिक करने के बाद फिर generation of generate I registration ID and password, इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास एक पॉपअप आएगा, उसको आप स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर एक अच्छी जगह पर लिख लेना, उसको ध्यान से अच्छे से लिख लेना।
ठीक है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी आपको पॉपअप आएगा, मैसेज आएगा आपके पास, ग्रीन रेड कलर में आएगा, तो उसको आप अच्छा स्क्रीनशॉट ले लेना और ध्यान से कहीं पे नहीं तो लिख लेना। मैं सजेशन दूंगा कि अगर फ़ोन से भर रहे हो, मैंने फ़ोन से ही वीडियो बनाई है, तो फ़ोन से भर रहे हो तो बहुत ही ध्यान से भरना, नहीं तो आप लैपटॉप या साइबर कैफ़े पे जाके आप फिल करा सकते हो, ठीक है। अब देखो इसको करने के बाद जैसे ही आपके पास मैसेज आ जाएगा, फिर दोबारा से आपको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पे बोला जाएगा कि आप डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने पड़ेंगे, इमेजेस वगैरह। इमेजेस में आपको क्या करना है, आपको थंब इम्प्रेशन, ठीक है, लेफ़्ट हैंड का थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है, अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। अपलोड करने के बाद जैसे ही आप अपलोड कर दोगे तो आपको बोला जाएगा उसका प्रिंट लेने के लिए, आप उसका प्रिंट ले लेना या पीडीएफ बना के सेव कर लेना। आपके फ़ोन में शायद ही वो शायद सेव होगा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अगर आप साइबर कैफ़े से कराते हो तो उसका प्रिंट ज़रूर रख लेना अपने पास में। इसे करने के बाद, ठीक है, आप ये उनतीस तारीख से पहले कर लेना। अगर उनतीस तारीख से पहले कर ले तो ठीक है। फिर इसके बाद आपको एम्स क्या कहते हैं मेल करेगा। अगर आपको मिस्टेक वगैरह है तो आपको मेल कर देगा एम्स की आप दोबारा से अपनी इमेजेस वगैरह को अपलोड करो। आपको मैं बता दूँ कि जो ज़्यादातर मिस्टेक होती है बच्चों की वो अपलोडिंग में ही मिस्टेक होती है, वो ब्लर आती है उनकी इमेजेस, थंब इम्प्रेशन वगैरह। इस चीज़ को बहुत ध्यान से अपना भरना। आपके फ़ोटो वगैरह है ब्लर नहीं आने चाहिए, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, ये चीज़ का इम्पोर्टेंट है, तो इनको बहुत ध्यान से भरना। ईमेल आईडी वगैरह बहुत ही बहुत ही ध्यान से भरना, ये चीज़ इम्पोर्टेंट है। आपको मैसेज उसी पे ही आएगा, आपको फ़ोन नंबर बहुत ही कम आता है, लेकिन मेल तो आपको बहुत पक्का हंड्रेड वन परसेंट आएगा, कोई मिस्टेक होएगी तो। अगर आता है तो आप उसको दोबारा से करना पड़ेगा। फिर इसके बाद में है फाइनल रजिस्ट्रेशन है, उसके अंदर फिर से आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स वगैरह भरनी पड़ेंगी, मार्क्स वगैरह के। उसमें फिर से आपको पेमेंट करनी, पेमेंट अभी नहीं करनी है आपको, पेमेंट जो है फाइनल रजिस्ट्रेशन में करनी है, वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ। जब ये बेसिक ख़त्म होगा तब मैं बताऊंगा कि उसको फाइनल में क्या क्या चीज़ें करनी है। देखो मैंने पहले भी वीडियो बना रखी थी, मैं आ, मेरे पहले वाले चैनल पे, वो किसी कारण डिलीट हो गया तो मेरे को दोबारा बनानी पड़ी, नहीं तो दोबारा वीडियो नहीं बनाता। ये उन स्टूडेंट के लिए है जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं किया है, वो अब दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको video अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और अपने दोस्तों का शेयर करो जो कि AIIMS nursing या Paramedical का फॉर्म भरना चाहता है, या फिर किसी ने पहले भर रखा है दोस्तों बोलो तो दोबारा से अपना एग्ज़ाम सेंटर वगैरह रीचॉइस कर ले, अपना सेफ जोन तैयार रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।